उत्तराखंड भाजपा में भीतरघात के एक के एक 5 सिटिंग विधायकों और मौजूदा प्रत्याशियों के आरोप लगाने के बाद से बीजेपी बैकफुट पर है। पार्टी के भीतर से उठ रही ऐसी आवाजों से हाईकमान भी नाराज है। माना जा रहा है कि यूपी विधानसभा चुनाव संपन्न होने के बाद ऐसे नेताओं के खिलाफ पार्टी कार्रवाई करने जा रही है। आपको बता दें कि लक्सर विधायक संजय गुप्ता, कैबिनेट मंत्री बिशन सिंह चुफाल, यमुनोत्री विधायक केदार सिंह रावत, चंपावत के विधायक कैलाश चंद्र गहतोड़ी, काशीपुर के विधायक हरभजन सिंह चीमा ने भीतरघात के आरोप लगाए हैं। पार्टी के भीतर से उठ रही ऐसी आवाजों से शीर्ष नेता अब कार्रवाई करने की तैयारी कर रहे हैं। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक ने कहा कि आरोप लगाने वाले सभी नेता लिखित में अपना पक्ष रखेंगे और उसी के आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी।
संगठन का उस पर क्या
नहीं, पूरा पक्ष आ गया है, संगठन का पूरा पक्ष आ गया है उस पर कि पार्टी फोरम पे जो भी बात होगी, चाहे वो किसी भी रूप में, उस पर सारी कुछ व्यवस्था के अंतर्गत कार्रवाई होगी।
जी सर, जो भीतरघात के आरोप लगे हैं उसमें क्या सच्चाई मान रहे हैं? संगठन की तरफ से अब तक कार्रवाई भी नहीं कुछ।
अभी होगी इसका कार्रवाई। अभी तो आरोप लगाने वाले जब भी जितने भी लोग हैं लिख के देंगे, पार्टी फोरम पे देंगे, तो फिर उसकी जांच उसी रूप में होगी।
Bureau report, Devbhoomi Insider. आज ही डाउनलोड करें Devbhoomi Insider app.